सब्सक्राइब कीजिए Tushar Guruji चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट कार वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, मैं हूं तुषार और लेकर आया हूं आपके लिए एक नया वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आज हमारे पास में है लेटेस्ट Maruti Suzuki 800 car और इसको फुल्ली मॉडिफाई किया गया है। ये गाड़ी आपको भाई इंडिया में एक ही मिलेगी और बहुत शानदार इसका मॉडिफाई किया गया है इसे। तो वन बाय वन सारा मॉडिफिकेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाला है, तो वीडियो को आप आखिरी तक देखिएगा। तो अभी यहाँ पर देख पाएंगे आप वाइट कलर की हमारी ये 800 गाड़ी है और इसकी फ्रंट लुक की हम लोग बात करें तो यहाँ पर ओरिजिनल मारुति का आपको हेडलाइट देखने को मिल जाता है, जो कि पहले जब गाड़ी लॉन्च हुई थी सेम एज it is वही है। इसके अलावा यहाँ पर जो बम्पर है उस पर भी बढ़िया काम किया गया है। फ्रंट साइड से आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर हेडलाइट और फॉग लैम्प। इसके अलावा ये जो लुक है इस गाड़ी का बहुत शानदार है। इसके अंदर बहुत सारी नई नई चीज़ें भी की गई हैं जो कि आपको मैं अभी बताने वाला हूँ। फ्रंट साइड से आप इसका लुक देख सकते हैं, काफ़ी डिसेंट लुक ये दिख रहा है। इसके अलावा इस गाड़ी के अंदर नियो कंपनी के चार अलॉय व्हील्स लगाए गए हैं और साथ में यहाँ पर आप देखेंगे तो ये ऑटोमेटिक एंटीना भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो कि ऑटोमेटिक अप और डाउन होता है। तो ये बढ़िया चीज़ है जो कि इस गाड़ी के अंदर की गई है। ये एंटीना अपने आप ही ऊपर और नीचे हो जाता है इस गाड़ी का, और ये भी इस मॉडिफिकेशन के अंदर है। साथ में आप देखेंगे जो नियो कंपनी के आपको टायर्स मिल अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, वाइट कलर के हैं और बड़ा शानदार लुक देते हैं इस गाड़ी को। चार टायर्स के साथ में ये अलॉय व्हील्स लगे हुए हैं और इसके जो डिक्की है उसके पास भी एक अलॉय व्हील्स लगाया गया है। इसके अलावा आप यहाँ पर देख पाएंगे कि इस गाड़ी के रूफ पर मॉन्स्टर जीटी एंड स्पॉइलर लगाया गया है जो कि ब्लैक कलर का है और बहुत डिसेंट लुक देता है इस गाड़ी को। तो स्पोर्टी लुक देने के लिए यहाँ पर जीटी स्पॉइलर लगाया गया है। रियर साइड की बात करें तो यहाँ पर भी आपको स्टेपनी मिल जाती है जो कि आपको अलॉय व्हील्स के साथ में लगाई गई है। स्टेपनी के ऊपर में आप देख पाएंगे तो यहाँ पर एलईडी लाइट लगाया गया है, जब भी गाड़ी के ब्रेक लगते हैं तो ये लाइट ऑन हो जाता है। नीचे में आप देख पाएंगे तो यहाँ पर 800 ZXI variant original 800 की इसमें लाइट लगी गई है नीचे। दोस्तों इसके अलावा आप यहाँ पर नीचे का जो बम्पर देखेंगे तो इसमें दो एग्जॉस्ट पाइप लगाए गए हैं जो कि रियर साइड से लुक बहुत बेहतरीन बनाते हैं। तो ओवरऑल एक्सटीरियर की बात करें तो गाड़ी वाइट कलर की है जिस पे आपको मिल जाता है अलॉय व्हील्स, रूफ में मिल जाता है मॉन्स्टर Spoiler और भाई आपको फ्रंट साइड में देखने को मिलेगा ऑटोमेटिक एंटीना। इसके अलावा यहाँ पर इस गाड़ी के साइड मिरर्स आप देखेंगे तो एकदम स्पोर्टी लुक वाले आपको साइड मिरर्स भी यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, जो कि इस गाड़ी को बहुत बढ़िया अट्रैक्टिव बनाते हैं। तो ये देखिएगा हमारे स्पोर्टी साइड मिरर्स जो कि इस 800 गाड़ी के अंदर लगाए गए हैं। तो भाई ये तो हुआ एक्सटीरियर की बात, गाड़ी का इंटीरियर इससे भी बेहतर है। तो वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा, मैं इसका इंटीरियर भी आपको बताने वाला हूँ। तो ओवरऑल ये जो हमारी गाड़ी है भाई, एक्सटीरियर लुक से आप देख पाएंगे बहुत शानदार है। अभी हम लोग गाड़ी के इंटीरियर में चले गए तो इंटीरियर में आपको यहाँ पर जो डोर है उसमें पूरा लेदर फिनिशिंग देखने को मिलेगा। इसके अलावा कंपोनेंट स्पीकर्स JBL के इसके अंदर लगाए गए हैं। 6 इंच के स्पीकर्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे JBL company के, साथ में ट्विटर स्पीकर्स और 4 पावर विंडोज़ भी इसके अंदर लगाई गई हैं। तो ये सारी चीज़ें भाई इस गाड़ी के अंदर मॉडिफाई की गई है। 4 पावर विंडो, ड्राइवर साइड के सारे कंट्रोल्स बटन पावर विंडो के यहाँ पर मिल जाएंगे। ट्विटर स्पीकर्स JBL का इसके अंदर लगाया गया है और पूरा लेदर से इसको इस डोर को बनाया गया है। गाड़ी के अंदर चलेंगे और यहाँ पर आपको आईपॉप का बढ़िया सा मिल जाता है स्टीयरिंग व्हील। और ये हो गया भाई हमारा पायनियर कंपनी का steering wheel control, original speedometer जो कि 800 गाड़ी में ऑलरेडी था। इसके अलावा यहाँ पर आप देख पाएंगे तो ये जो लेदर सीट कवर्ड्स में लगा है बकेट फिटिंग के साथ में, और ये जो सीटें हैं ये ओरिजिनल नहीं है 800 की, ये दूसरी लगाई गई है स्पोर्टी लुक के लिए। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि अंदर से गाड़ी और ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है। यहाँ पर आपको full touch Android stereo system भी देखने को मिल जाएगा पायनियर कंपनी का। डैशबोर्ड पे बढ़िया सा वर्क किया गया है। यहाँ पर पायनियर कंपनी का आपको टच स्टीरियो सिस्टम मिल जाएगा, जिसके साथ में कनेक्शन किया गया है रिवर्स पार्किंग कैमरा का। 12 वोल्ट का चार्जिंग का सपोर्ट यहाँ पर है। गियर नॉब भी आपको लेदर फिनिशिंग के साथ में मिलेगा। डैशबोर्ड पे बढ़िया काम किया गया है। यहाँ पर डिजिटल फ्यूल मीटर मिल जाएगा। इसके अलावा आप गाड़ी चलाएंगे तो कितना किलोमीटर चल रही गाड़ी वो भी डिजिटल मिल जाएगा। इसके अलावा साइड में टेम्परेचर का भी आपको पता चल जाएगा कि गाड़ी के अंदर कितना टेम्परेचर है और गाड़ी के बाहर। तो ये सारा सिस्टम इस गाड़ी के अंदर इंस्टॉल किया गया है। सीट की बात करें तो सीट का जो आप लुक देख पाएंगे बहुत बढ़िया है और गाड़ी चलाने में बहुत बढ़िया फील करती है भाई, मतलब एक नंबर इसका काम किया गया है। रियर सीट्स भी आप देख सकते हैं, फुल्ली बकेट सीट कवर्स इस गाड़ी के अंदर इंस्टॉल की गई है। और भाई इस गाड़ी का जो हमारा डोर हैं तो हर डोर पे आपको मिल जाएगा भाई पाइनियर कम JBL company के 6 इंच के स्पीकर्स विथ कंपोनेंट स्पीकर्स। तो यहाँ पर आपको ये डोर्स भी देखने को मिल जाते हैं जो कि बहुत अट्रैक्टिव लगते हैं इस गाड़ी के अंदर। इसके अलावा रियर साइड में चलेंगे तो रियर साइड में भी आपको सेम एज it is यहाँ पर एलईडी लाइट भी आपको मिल जाता है। डोर ओपन होने पर एलईडी लाइट ऑन हो जाता है इसके अंदर। इसके अलावा यहाँ पर भी आपको पावर विंडो बटन, JBL के कंपोनेंट स्पीकर्स और लेदर वर्क देखने को मिल जाएगा इस गाड़ी के अंदर। इसके अलावा भाई इस गाड़ी के अंदर एक और नई चीज़ है वो आपको बताऊंगा। ये है भाई 4 इंच की LCD स्क्रीन जो कि दोनों सीट के पीछे लगी गई है। तो फ्रंट साइड में जो भी वीडियो चलेगा तो यहाँ पर भी भाई वीडियोस देख सकते हैं। तो ये चीज़ भी इस गाड़ी के अंदर लगाई गई है और ये बहुत बेहतरीन लुक देती है। तो फ्रंट साइड से आप देख पाएंगे जो इसके बकेट सीट कवर्स है, टच स्क्रीन सिस्टम है, स्पीडोमीटर है, JBL के स्पीकर्स है और पीछे में आप वर्ल्डटेक कंपनी के देख सकते हैं 4 इंच की स्क्रीन जो कि बहुत बढ़िया है। इसके अलावा भाई इस गाड़ी के अंदर और भी बेहतरीन काम किया गया है। गाड़ी के डिक्की में बहुत बढ़िया पाइनियर के वूफर्स लगाए गए हैं, एम्पलीफायर्स लगाए गए हैं, वो भी मैं आपको भी बताने वाला हूँ। तो वीडियो को भाई आखिरी तक देखिएगा। ये है भाई हमारी गाड़ी की रियर साइड की डिक्की जिसके अंदर आपको मिल जाते हैं पाइनियर कंपनी के वूफर्स और पाइनियर कंपनी के ओवल स्पीकर्स जिनकी साउंड की क्वालिटी बहुत धांसू है भाई। मतलब इस गाड़ी के अंदर सारी फैसिलिटीज़ आपको मिल जाती है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे पाइनियर कंपनी के चैम्पियन चैम्पियन सीरीज़ के लगाए गए हैं वूफर्स और पाइनियर कंपनी की ओवल स्पीकर जो कि वुडन बॉक्स के अंदर इंस्टॉल किया गया है और लेदर से इन बॉक्स को कवर किया गया है। एम्पलीफायर भी आपको पाइनियर कंपनी का इसके अंदर मिल जाएगा जो कि इस वूफर्स को पावर सप्लाई करता है। तो यहाँ पर ये सारा मॉडिफिकेशन किया गया है और बहुत शानदार ये गाड़ी है। तो अभी आप गाड़ी को देखिएगा। इसके अलावा इस सिस्टम का साउंड आपको सुनना है तो मेरा इंस्टाग्राम पेज है, उसको आप लाइक कर लीजिए। वहाँ पर मैंने इस सिस्टम का पूरा साउंड अपलोड किया है। तो यहाँ पर आपको मैं इसका साउंड नहीं सुना सकता, लेकिन इंस्टाग्राम पेज पे मैंने इसका फुल वीडियो डाला है फुल साउंड का, तो आप वहाँ पर साउंड टेस्ट चेक कर सकते हैं। चलिए अभी इस गाड़ी के अंदर रियर साइड में एलईडी रिवर्स पार्किंग कैमरा लगाया गया है जिसका व्यू आपको इस पाइनियर की टच स्क्रीन में देखने को मिल जाएगा। चलिए गाड़ी की टेस्ट ड्राइव करते हैं। तो गाड़ी चलने में तो भाई इतनी स्मूथली चलती है, मतलब मज़ा आ जाता है गाड़ी को चलाने में। तो ये है हमारी अल maruti 800 जिसको फुल्ली मॉडिफाई किया गया है भोपाल सिटी में। तो बिल्कुल आपको भी ऐसा मॉडिफिकेशन करवाना है तो बिल्कुल करवा सकते हैं। ये काम आपको सिर्फ भोपाल में ही देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर अभी टेस्ट ड्राइव हम लोग कर रहे हैं और गाड़ी बहुत शानदार और स्मूथली चलती है और लुक वाइज तो बहुत बढ़िया है ही। इसके अंदर आपको फुल एसी का भी सपोर्ट मिल जाता है, एसी भी प्रॉपरली इसके अंदर वर्क करते हैं। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे ये है हमारा टच स्क्रीन जो कि पाइनियर कंपनी का है और चलाने में गाड़ी भाई बहुत शानदार है। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा भाई कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।